गुद मॉर्निंग स्टूरेंट्स कुछ टेक्टिंकल प्रॉब्लम आते रेंज सी प्रॉब्लम करके मैंनों क्लास लगांचे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है और वैसे भी बहुत सारे बच्चे क्लास अटेंडिंग कर पांदे हैंगे क्योंकि ओना दी रेंज नहीं होंदी है इसकरके मैं आज़ा टॉपिक जो है उसी वीडियो सेंड कर रही हैं और इस दिन आलकुष क्वेशन्स भी सेंड करांगी जो बच्चे क्वेशन्स दे आंसर सही देंगे सिर्फ ओना दी अटेंडेंस लगेगी और सेवंटी परसंट क्वेशन्स तो अड़े सही होने चाहिए दे हैं अदरवाइस अटेंडेंस मार्क नहीं होगी अज़र सहड़ा टॉपिक जो चालदा है छोशर रिलिजियस मॉमेंट जिसरा सी जान दे हैं कि उन्हीं सद्धे पहले अद्वेची ही पारती समाज वीच अनीक समाजी करते तार में कुरेतियां पर चले सन जो समाजलिक कलांकदी तरह सन खास औरते औरतां वीच पर चलेत कुरेतियां जिमें कन्याहत द्या बाल विवा विद्वा वियाते लगी होई रोक परदा प्रथा सती प्रथा इसनि इनद्व जीच ने औरते अलात होल भी माड़ी करकिती होई सी बहुत तर्स जोग हलास सेगी इस तो इलावा जाती प्रथा करन समाज वीच समाज जो सड़ा से कही वरगां वीच वन्डिया होया सेगा उच्चियां जातां दे लोग नीवियां जातां उते पारी जुलम कर दे सी सिख्या दी कमी दे करन लोग अग्यानता दी हने रे विच पठक रे सिगे आंद विच्वाश फैले होया सिगा उननी एक प्रमात्मा दी पूजा नू छड़के अनिका ही देवी देपतियां पीरां फकीरां कबरां पत्रां रुखां उनना दी पूजा कनी शुरू कर दे सी बामन लोका नू सही रस्ता दी खौन दी बचाए ओ गल्त रस्ते पारे सन सुगों खोखले रिती रिवाचां दी आड़ दे विच ओ अपना कर्चला रे सन अपने टिड़ पर रे सन इस दे नाल ही इसाई तरम दे आन नाल इसाई तरम तेजी नाल पार्थ विच फैलन लाग प्यासेगा पार्थी समाजमिक नमा रूप देन आते उस विच नमे प्रान फूकन दे लेई बहुत सारे एहोजे रिफॉर्मर्ज आये सुधारक आये जीमे की ब्रह्म समाज आर्या समाज रामकिशन मिशन थियोसोफिकल सुसाईटी अलिगड अंदोलन अंजुमंस सिंग सबा एहोजे के शलांगा जोग अंदोलन सामनी आये गुरूप सामनी आये गिनानी पार्टी समाज विच फैले हुए अंद विश्वाश्या नो दूर करन दा पूरा जोग लगाया पर सब तो पहला गल एह आंदी है कि ओ केरे कारण सान जिनना दे कारण समाजिक तार्मिक सुधार लहर दा उदे हुए सबनो पहले आंदा है कि शोशल रिफॉर्म मोमेंट दे विच की की आंदा है यह आंदा है शोशल प्लिटिकल एकनॉमिक इस सारे ही जो चेंज आये उस टैम दे उन्होंनो कठेयान वसी लाएके शोशल रिफॉर्म केनने है इस दा में ने इम किया सुसाइटी नू चंगा बनाना सुसाइटी दे विच जो माडे विचार है जो अंद विश्वाश है उन्हानो दूर करना अरे दूर करन दी लोड क्यों है क्योंकि अगर आसी तरक्की करना चानने है अगर आसी कुछ नमा सिखना चानने है ता ए सारे दे दूर करना बहुत ज़रूरी है सबनो वड़ी जो उस टैम दी प्रॉब्लम सीगी ओ सीगी विमन्स दे ना रेलेटिड विमन्स दे विच बहुत सारे एहोजे प्रितियां फैलियां होया सीगी जो की और ताली अभी शाब बनिया हुए है जिवे की सती जदो किसे औरत दा पती मर जानदा सीगा ता उसनो जबर दस्ती उस दे चिता दे विच जिला दिता जानदा सीगा और इस तरह औरत नू जला देना उस दे पती दे नाल ता उसनो सती प्रथा क्या जानदा सीगा अगर इस सारे ही पारदे सारे ही लाक्यां विच नहीं सी हुनदा अगर उसनो जलाया नहीं सी जानदा उसनो विद्वा दी औरत विद्वा दी जिन्दी जीनी पेंदी सी उस दे बाल काट दिते जानदे सान उस दा मुंडन कर दिता जानदा सीगा सफेद कपड़े पहनने पेंदे सी सादा जीवन नंगे पैर और जो सुख सुविदावा एक आम औरत लेंदी है उस सारे सुख सुविदावा तो उसनो वांजे कर दिता जानदा सी अते दुबारा मेरेज करनदा ता रीजन ही नहीं सीगा औरतां दी एजुकेशन वाल कोई त्यार नहीं दिता गया औरत एक लड़की दा जनम होना उसनो हमेशा ही पार समझा गया क्यूंकि व्यादे समय बहुत सारा तन दाज दे तो आरते देना पेंदा सीगा अगला कारण सीगा गरीबी गरीबी दे कारण लोग गुलाम बन रहे सीगे और गुलामा नाल बहुत माड़ा विहार किता जानदा सीगा उननो जानवर दी तरह ट्रीट किता जानदा सीगा बच्चियां दे विच भी बहुत कुरितियां सीगा अधे बच्चियां को रहनी देता जानदा सीगा उननो बच्चिपन तो ही लड़किया नू करला आते लड़किया नू बाहर दा काम सिखाया जान्दा सी even जबरदस्ती ओना तो लेबर कर्वाई जान्दे सीगी जो इस हैं सबनों जादा निटाड़िया जा रहें सी जिसनुman उस्टिएम ते बुरा हालत सामना कर रहें सिकाl ओना ना बहुत बुरितरा ट्रिया जान्दा सी वो इलाके दे विच एंटर नहीं सी हो सकते अगर किते इलाके च एंटर होना होना सी ता उना नू वखरीय वखरीय तरन या अवाजा करनीय पेंदियां सी गया और अवाजा सुनके ब्रामन आते दुझे लोग रस्ता शर दिन दे सन किसाना दी वी हालात कुछ अच्छी नहीं सी उना दे कोलों बहुत ज़ादा तान गराहा जानदा सिगा टैक्स लेया जानदा जिस दे कर उना दी वी हालात कोई पिखारियां तो ज़ादा नहीं सी राजा राम मोहन राए वारे असी कल पढ़े असी आई थिंक राजा राम वारे जिवारे नी स्वामी वेकानां जिवारे पढ़े आया तो आज असी एही टॉपिक शुरू कर दिया हम ब्रह्मो समाज़दा उन्यवी सदिते पहले याद वीच पार्थ वीच चले तार मीक समाजिक सुदार अंदोलना वीचो ब्रह्मो समाज़दा तो महत्तपुरन सिगा इस दिस था अपना राजा राम मोहराय जी नी अठारा सो अठाई इस वीविच किती सी बेटा में कुछ क्वेस्चन पुछने याँ जिस दे अकार्डिंगली तो हाड़ी अटेंडन्स लगेगी तो इस नूत्यार ना सुनियों कि राजा राम मोहराय जी ने अठारा सो अठाई इस वीच कलकत्ता विखे स्थापना किती ओन तो बाद द्विंदर नाट गोर अते केश्व चंदर सेन ने ब्रह्मो समाज दे विकास विच काफी जोगदान पाया ब्रह्मो समाज ने पारती समाज विच शाय हनेरे नू दूर करन अते नमा प्रकाश बखेरन विच बहुत ही सापाया राजा राम मोहराय जी नू आदुनिक पारता जनक भी क्या जान्दा है राजा राम मोहराय नू आदुनिक पारता जनक भी क्या जान्दा है उनना दा जनम बाई मेई 1772 हुगली देस्तित राधा नगर विच होया सी राधा नगर पिंड विच होया सी उनना दी जनम ती थी नू लेके तिहास करा विच कुछ मत्पवेद है बट उनना दे पिता दा नाम रमा कांत राए अते माता दा नाम तारनी देवी परवार बंगाल दे नवाबां दी सेवा विच सी गा उनना दे दादानों बंगाल दे नवाब कोलों राए दा किताब मिल्या होया सी उस समय तो राय शब्द प्रवार दे सारे मेंबरां दे नामा नाल जुड़ गया राजा राम मोह राय बच्पन तो ही बड़ी प्रतिबा देतनी सन उन्होंने अपनी मुडली सिख्या हुगली तो प्रापत किती अते बंगला पाशा विच काफी महारत हासल किती बाजवी चोनने अंग्रेजजी, फार्सी, जुनानी, अतिल लैटिन, आजपशावांदी सिख्या प्रापत किती राजा राम मोह राय ने सिर्फ हिंदू, सगों, इसलाम, जैन, बुद, इसाई, तरम्दाव, डूंगा अधिहन किता 1823 राजा राम मोह राय ने एक एश्वर वादियानों तोफा ना दी पुस्तक दी रश्णा किती एक एश्वर वादियान, एक एश्वर वादियानों तोफा इस विच उनने मूर्थी पूजा दी नखेदी कती अधिक सर्व शक्ती मान प्रमात्मा विच अपनी पूरी शर्दा प्रगड केती मूर्ती पूजा दी निखेदी दे कारण राजा राम मोहराय दे माँ बाप उननू नास तक समझन लगे सन पिता दा कहना सी अजेहा पुतर मेरे कर विच नहीं रह सकदा जो मेरे तरमदा ही अपमान करे माने किया मैं अजेहे पुतर दा मूँ वेखना पसांद नहीं कर दी जो मेरे देपता नू सिर नहीं चुकोंदा इस तरह मजबूर होके राजा राम मोहराय नू कर शड़ना प्या राजा राम मोहराय ने 1855-1814 तक इस्ट इंडिया कमपनी विच नौकरी किती 1854 विच ही राजा राम मोहराय ने नौकरी तो असीफा दिया दिता इस तो बादो कलकत्य चले गए अज़े ही ओना ने अपना बाकी जीवन लोकांदी पलाई लेई अथे लोक पलाई कारजा में चलगाया 1815 विच राजा राम मोहराय ने कलकत्य विके आत्मिय सवादी रचना केती इस दा उदेश हिंदू तरम विच परचलित समाजिक तार्मिक कुरितिया दा अंत करके एक एश्वर वादा परचार करना सी उनने 1820 विच एक खोर परसीद पुस्तक दे प्रिंसेस ओफ जीसिस प्रकाशित किती राजा राम मोहराय दा सब तो परसीद काम सिगा भी अगस्त 1808 इस विनू कलकत्ता विके ब्रमो समाज दी सापना करना राजा राम मोहराय ने उननी नवंबर 1803 पारतों इंगलेंड ले रवाना हुए इस जात्रा दे दो देश सन पहला मुगल बाश्शा अकबर दुज्जे दा पैगाम इंगलेंड दे बाश्शा नू पचाना दुज्जा ओथों दी सब्वेता दे संस्कृत दा अधियन करना इंगलेंड विच उनना दा शानदार स्वागत किता गया उनना ने अपने दोस्ताना मलके कुछ वर्न जोग कम भी किते अजी उनन दे एक कम जारी ही सन की अचानको बिमार हो गय 27 स्थंबर 1830 इंगलेंड दे ब्रिस्टल शेहर विच उनना दा दिहांथ हो गया राजा राम मोहरा ये बहुती प्रतिवाशाली व्यक्तिसान उनना दी प्रतिवाशान देख दे हुए मुगल बास्षा अकबर दुज्जे नी उननों राजा दे किताब नाल सनमानित कीता सी राजा राम मोहरा ये नु नब पर दा पहला महान निर्माता अते मार्ग दर्शन समझना चाहिदा है ए कियास भटाचारी दा विचार सीगा राजा राम मोहरा है दे कमा जा ब्रहमो समाज दियां सफल तामा बारे अगर गल करिये ता हिंदू समाज विच परचल कुरितियां उते एक नजर मारने जरूर बन दियां 1818 इस विच ब्रहमो समाजी स्थापना तो पहला हिंदू समाज दे चारे पासी एक संगणा हने रासिगा लोक वेद आते उपनिशद विच दसे गए साचनू पुल गए सन उनने एक परमात्मा दी पूजा दे थां केई देवी देपतियां रुख पत्थर सब उनननी पूजा करने शुरू कर देती सिगी ब्रहमन लोका नू सही रस्ता दिखाऊं दी बचाए आप प्रिष्ठ हो चुके सन लोका विच आन्द विश्वाष बहुत फैलया होया सी असल विच तरमिक विखावा बनके रह गया सी समाज विच औरतां दी स्तीती मरदां दी जोती दे बराबर समझे जान emissionसी समाज ने जो अधिकार मरदा देता सी ओ औरतां नहीं दिता सी और तनु सिर्फ एक पोग विला सी वस्तू समझे जानदा सी उना तो जनवना वांग खरीद्या विच्चे जानदा सी और उना विच परचलित कुरितियां जिवें की कुरिदा कतल करना बाल व्या सती प्रथा परदा प्रथा विद्व प्रथा देज प्रथा देश देवदासी प्रथा ए सारिये ही प्रथावाने उना दे जिवनों तर्स जोग बनाया होया सी उस समय जाती प्रथा बहुत कठोर हो गई सिगी एक जाती दे लोक दूजी जाती दे लोकाना नफरत करदे सन उच जातीयां दे लोक नीवी जाता उते बहुत अत्याचार करदे सन एना कुरितियां दे कारण हिंदू समाज बड़ी तेजी नाल पतल वालनू वदर्यासी राजा रामोहराय पार्ती नव जागरन दे अगर दूत अते समाजिक तार्मिक सुदार लहर दे अगुसान उनने पार्तवासियानू सदियां दी नीन तो जगाया उनने अपने अंथक जतनाल पार्ती समाज बड़ी पर चलित अनेका नफरत पर यां समाजिक तार्मिक कृतियानू दूर कीता और दे उथानली उनने जो जतन किते उनननू सदा याद रख्या जावेगा सिख्या आर्थिक पत्तरकारी राजनिती खेतर विच उनने बहुत जोगदान देता रास्ट निर्मान दा शायद ही कोई अजिहा पहलू होवेगा जिसनों राजा राम मोहन राय ने ना शेडिया होवे राजा राम मोहराय पार्थि समाजनिक नवी सेद अत्ते सुरूप देन विच सफल होए इसे कारण राजा राम मोहराय दा नाम सुनेहरी अखरा विच लिख्या जान्दा है राजा राम मोहराय ने तार में खेतर विच बहुत जोगदान देता उनने परचीन हिंदुतरम दे गौरव नू मुड स्थापित किता उनने हिंदुतरम बिच परचले कुरितियां दे आंदी विच्वास्ता पारी विरोध किता उननने एक परमात्मा दी पूजा उते योर दिता उनने दा कैना सी किसे होर देवी देवतादी पूजा करना उस सर्व शेक्ती मानदे अपमानदे बराबर है उनने मूर्ती पूजा नू समाज दे ताने बाने नू बरबाद कर देन वाली दस्या उन मूर्ती पूजा नू हिंदू तरम दा आंग नहीं मानदे सान। ओपगतां द्वारा मूर्तियां नू खाना खोण नू एक टोंग मांदे सान। उनने बेदनां ते उपनिश्यदां दी शलांगा किती। उनना ने वे विदान सूत्र, विदान सार, इस, केन, कंठ, मंडु के उपनिश्यदा, अंगरेजी आते बंगला विचे नवाद किता। ओने हिंदुतर विच ब्रामना द्वरक कितियां जारियां लुटक सुट दा विरोध किता। ओने लोकानू ब्रामना दे सहयोग तो बिणा आप ही अपने संस्कारानू पूरे करन लेई प्रेरेद किता। ओने पशुबली प्रथा दी तिखी ने गेदी किती ओननाने सारे तर्मानों प्रती शेहन शीलता दी नीति अपनाई। उने ब्रह्मो समाई दे मंदरां दे दर्वाजे सारे तर्मा आथ जातना दे लोकान ले खोल देते। किसे वे व्याकिनों किसे होर तरम दी निंड्या करन दी आग्यां नहीं सी। लोकानू पापा दूर रहेद आते स चीवन जीन लिए प्रेरित कीता मनुखनुं करमा दे उनसार फल मिलदा ए यह उनना धा विश्वास सिगा उनना ने लोकानुं फजूल दे रीती रिवाज छचडण ली अते मनुखनु करमा दे उनसार फल मिलदा है इस दे दिर्नीच्य दिखाया उन्हें आपसी पाई चरे दा परचार कीता किया कि मनुखधी सेवा ही सब तो वड़ी सेवा है राजा राम मुहराई दे समाजी केतर दियां कलना की तियां जान ता उन्हें बहुत सारी कुरितियां नू जड़ों में टोंदी कस्म खा दी उनना दा कहना सी कोई भी समाज तद तक तरकी नहीं कर सकता जद तक औरता नू मर्दां दे बराबर अधिकार ना देता जावे उनने कुडियां नू कतल अते गैर मनुखी दसेया इस दे विरुद परचार कीता बाल विवाद विरुद भी अवाज उठाई उनने परदा परथा नू औरतां दे विकास दे रस्ते विचिक वड़ी रुकावड़ दस्या औरतां नू सिख्याते जाइदा दे अधिकार देते जान दे पक विच परचार कीता विद्वाविया दे जोर देता सती प्रथा दे खात में दे तिहास वीची राजा राम मोहन राए दा नासदा अमर रहेगा 1811 स्वीची राजा राम मोहन राए दे वडेपरा जगत मोहन दी मोध हो गी इसली उना दी पतनी अलोक मंजरी नो जबर्दस्ती सती किते जान दा फैंसला किता गया उसने अपना पिछा शुड़ाओं ले काफी चीख पुकार किती पर निर्देई ब्रामना उते उस दा कोई प्रभावना होया उसने अग दिया लप्टा तो बचंदा यतन किता पर उस दे सारे जतन असफल होये उसी चीख पुकारना वातावन काम उठेया इस प्यांकर दरिशनों देखके राजा राम मोहरायदी आत्मा काम उठी और चौन्दे होय वी अपनी पर जाईदी रखेया ना कर सके इस दुख पर इकटना दा राजा राम मोहरायदी दिलते इनना डूंगा पर भापया कि इसलिए उसने इस कुरीती दा आंतकरन दी कसम खादी उनाने सती प्रथानों सब तो वड़ा पाप दसेया आप तहां थां शम्शाना वीच जान दे आते लोकानों जालम प्रथानों वंद करन दी बेंती कर दे उनाने शास्तना दे अधारते एस सिद किता कि सिद करन दा जतन किता कि उना वीच कदे भी सती दा समर्थन नहीं किता गया उनने सती प्रथा विरुद जन्मत त्यार करन दे उदेश नाल अखवारां आते रसालें विचे लेख लिखे उनने ब्रिटी सरकार नो भी सती प्रथा विरुद कानूनी पबंदी लगों ले प्रेरेद किता अंत विच राजा राम मोहराय दे जतन रांगले आये चार दिसंबर 1898 नो लाड विलियम बेंटिंग ने एक कनून दुबारा सती प्रथा उते रोक लगा दिती सती प्रथा दे खात में ले राजा राम मोहराय पार्थी और तांदे लख लख तानवादे हाकदार हान राजा राम मोहराय ने पार्थी समाज वीच पर चली जाती प्रथा दी भी करड़ी अलोचना कीती और ने इस प्रथा नो लोग तंतर विरोधी गैर मनुखी रास्ट विरोधी दस्या उनने क्या कि इस प्रथा दे कारण पार्ती समाज अनेका हिस्स्यां विच वंडिया जिस कारण सानु सदियां तक वदेशियां दी गुलामी नू सविकार करना पया उन्धा कहना से कि किसे व्यक्तिरी श्रेश्टा उस दे गुनते निर्पर कर दी है उना ने अपनी आपसी पाईचारे अंतर जाती व्या दुबारा नू मत्तम नू काटे करन्दा जतन किता राजा राम मुहराई ने इस तो इलावा सिख्या दे उपर बहुत जोर दिता ओ पश्मी सिख्या दे इन दे समर्थक सन उना दे विचार सी कि नवा ग्यान प्रापत कर ले पश्मी सिख्या जरूरी है पर ओ पश्मी सब्वेता दे अन्ने शर्दा लोने सन उना ने सिर्फ उना सिदान तनो पलाउन लेकिया जो पार्ती सिख्या दे विकास ले जरूरी है ओ बच्चयानू ओनना दी ही मातपाशावीच सिख्या दित्ते जान दे पाखवीच सन ओननाने लड़कियानू सिख्या दित्ते जान दे पाखवीच सन ओन्दा केना सी कि जदो तक लड़कियां पड़ियां लिखे नहीं होन कियां तक पार्थ विकास दे रास्ते विच नहीं आसाकदा आदुनिक वग्यां दिया दिहां दे पक्वी सन उनने पार्थ यानों अंग्रेजी सिख्या देन लेई लाड में काले दी जोजना नों पूरन से योग दिता सिगा सिख्या दे परचाले के इस सिख्या संस्थामा अलकत्ता विके खोले गया हिंदू कॉलज 1825 विच वेदांत कॉलज परमुखान उनने व्याकरन पंगो ओल रेखा गनेत नू बंगला विच पार्थ पोस्तका लिखियां ते वेदांते उपनिशा दा बंगला पार्थ विच अनुवाद कीता आर्थिक एतर विच विओनने जोगदन पाया उनना दा क्याना सी कि इस्ट इंडिया कांपणी दुबारा पार्थ विच अपनाईयां जानवालियां आर्थिक नितियां दे कारन पार्थी तरकी संभव नहीं उनना नी इस ताथ नुप्रगड कीता की अंग्रेज पारी मिकदार विच पारत्तों संपत्ती दा दोहन कर रहे हान इस दोहन दे कारन पार्थ बरबाद दी देकना रहती है ओन ने जीमिदारा दुबारा किसाना न किते जान वरे शोशन दा जोर दार विरोध कीता ओकिसाना दी हालत विच दार ले आंदे जान दे पाखविसान। जीमिदारानों मालिया दे वादे करन दे अधिकार दिते जान दे पक विच सान ओ चांदे सन की किसाना को लो कटो कट मालिया ले आजावे सरकारनों ओना दे इत्ता दीर सुरख्या करनी चाहिए दिये ओ दमनकारी खेती कनूनानों खतम किते जान दे पक विच सान राजा राम होराय ने प्रेस देखेतर विच खास जोगदान दिता 1821 विच उनने बंगला विच संबाद कोम दी ना दा हपतावार अखवार कडिया इस दा उदेश आम जनता तक तार्मिक समाजिक राजनिती विचारां दा अधान परदान करना सी 1821 विच उनने ब्रामनीकल मैगजिन शुरू किती इस दा उदेश इसाई परचारकान दे कोलों हिंदू तरम दी रख्या करना सीगा 1822 विच उनने फार्सी विच मिरात अल अखवार शुरू किती इसनों मसल्माना ले शुरू किता गया 1889 विच बंग दूत नाधी अखवार शुरू किती इस चार पशामा बंगला, फार्सी, हिंदी, अंग्रेजी विच शुरू किती गई इस दा उदेश लोग कानू रास्ट्रिया ते अंतरास्ट्रिकत नावानिया सही जान कर देना सीगा राजा राम मोहराय ने इनाख वारा द्वारा पार दे पड़े लिखे नोजवाना नो एक नमी रास्ट्रिय चेतना पैदा करन विच सफलता प्रापत किती ओना ने 1823 विच सिरकार द्वारा यारी प्रेस आर्डिनेंस दा विरोध किता इस दा कारण एसी की आज़नेस वरा प्रेस दिस्तनतता वते सट मारी गई सीगी राजा राम मोहराय ने परशाशें केतर विच वी जोगदन पाया ओना ने देज दे परशाशें विच सुदा आर्द लियों दे उदेशना अंग्रेजी सरकार दे सामने हेट लिखियां कुछ मंगा रखियां जिवें की उच सेवामान दा परती करण पारती करण कीता जावे कार्ज पालिकानो न्या पालिकातो वाख कीता जावे प्रेस्टाचार नो दूर कीता जावे अधालत विच इमानदार जाज निजुक्त कीते जाण चुठी गवाई नू खतम किता जावे, ज्योरी प्रथा नू लागू किता जावे, पंचाय दा पुनर निर्मान होवे, नागरकानू मौली का दिकार दिते जान, सरकार दमनकारी कनूना नू बापस लवे, उनने 1827 सरकार द्वारा पास किते ज्योरी एक्ट दा विरोध किता क्योंकि इस दुरा हिंदू ते मुसल्माना विचे पेदपाव किता जा सकदा सी। अइते ही नहीं, अंतरास्टी खेतर विच वी उनने बहुत जोग दन पाया, और वक्वक खेतर विचे आपसी सह जोग आते दोस्ताना सबन स्तापित करन दे चाबान सन। जदो ओ उनने 1821 विच इटली विच नेपलेस विच रिखे करांती दी असफलता दी खबर बिली, तो बहुत दुखी होए सान। समाज सुगंपूरे ही देश विच मशूर सन अते उनना दा नाम दूर दूर तक फैल्या होया सी। सुगरे ही बिली ते चुगंपूरे ही तो बहुत पका होए lud कि सावपन। समांस दूरे ही दो हाती है